Hey guys, my name is Naman, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बेस्ट वायर्ड ईयरफोन लेकर आया हूं फॉर म्यूजिक। अगर आप सच में म्यूजिक सुनना पसंद करते हो ना, तो आज की वीडियो स्किप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि आज मैं आप लोगों को अपना IEM कलेक्शंस दिखाने वाला हूं। तो ये जितने भी earphones है वो कोई रेगुलर ब्रांड के नहीं है, जैसे Xiaomi, Realme, boAt, Dizo, ये सब के नहीं है। ये जितने भी earphones है वो डेडिकेटेड साउंड रिलेटेड ब्रांड जो है, जैसे कि जो म्यूजिक और साउंड पर ध्यान देते हैं ना, उन ब्रांड्स के हैं। आपने एक बार जरूर सुना होगा IEM, इसका मतलब होता है इन ईयर मॉनिटर। इस टाइप के जो earphones होते हैं वो ज्यादातर ऑडियो इंजीनियर्स, ऑडियो फाइल या फिर जो बैंड वगैरह के मेंबर्स होते हैं या फिर जो एंकर्स होते हैं स्टेज शोज वाले या फिर टीवी वाले, वो लोग ज्यादा इन earphones का जो है यूज करते हैं, उनको पहनते हैं। बट भाई अब इस टाइप के ईयरफोन जो है वो नॉर्मल लोग यानी कि हम जैसे लोग भी जो है परचेस कर सकते हैं। मार्केट में सस्ते से लेके महंगे महंगे तक जो है earphones अवेलेबल है। हर प्राइस रेंज में जो है मैं आपको बेस्ट IEM earphones बताने वाला हूं। तो स्टार्ट करेंगे पांचवें नंबर से, देन फोर्थ, थर्ड, सेकंड, जैसे कि हम जो है बाकी वीडियोस में करते हैं वैसे ही करने वाले हैं। बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। आज की वीडियो पे लेके चलते हैं 1000 लाइक का टारगेट। चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी अलग टाइप की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस जो है आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलती रहेंगी। तो फिफ्थ नंबर पे मैंने रखे हैं KZ की तरफ से आने वाले EDX, इनका प्राइस एट हंड्रेड रुपीज है। और भाई ये earphones इस प्राइस में आपको सॉलिड मिड प्रोवाइड कर देंगे। जितना भी वोकल्स और इंस्ट्रूमेंट वगैरह बैकग्राउंड में प्ले हो रहा है वो आपको काफी ऑन पॉइंट सुनाई देगा। हाई फाई साउंड टेक्नोलॉजी इसमें आपको मिल जाती है। तो भाई सिंपल सी बात है कि जो भी म्यूजिक बज रहा है उसमें डिटेलिंग वगैरह जो है ना लॉस नहीं होती है। बेस भी इनमें आपको अच्छे मिल जाते हैं, एकदम पंची वाले बेस तो नहीं बोलूंगा, लेकिन इसमें काफी बैलेंस से जो है आपको बेस मिल जाएंगे। और बिल्ड क्वालिटी भी इसकी काफी रफ एंड टफ है। इसकी जो वायर्स है वो काफी सॉलिड और ब्रेडेड टाइप के हैं, तो भाई जल्दी खराब होने के कोई भी चांसेस नहीं है। और इनके ईयरपीस का जो साइज है ना वो मुझे काफी कंफर्टेबल लगा है। आपके ईयर में आप इन्हें लॉन्ग टर्म के लिए पहन के रख सकते हो। तो अगर आप जिमिंग या रनिंग के टाइम पे भी इनको यूज कर रहे हो ना तो आपको काफी कंफर्ट जो है ये प्रोवाइड कर देंगे। आप जो है इसको जो वायर से डिटैच भी कर सकते हो और बाय चांस अगर आपको वायर चेंज करना है बाद में तो वो भी जो है आप अलग से कर पाओगे। और उसी के साथ में इन earphones में आपको माइक का भी सपोर्ट मिल जाता है और एक डेडिकेटेड प्ले पॉज करने के लिए बटन भी दिया गया है। इस प्राइस रेंज में इस टाइप के earphones में थोड़ा कम ही देखने को मिलता है। तो इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जितने भी earphones में बताने वाला हूं उन सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके वहां से चेकआउट कर सकते हो। तो बढ़ते हैं फोर्थ नंबर के ईयरफोन पे और यहां पे मैंने रखा है फाइनल ऑडियो की तरफ से आने वाला E1000। इसका प्राइस एटीन हंड्रेड रुपीज है। और भाई ये जो earphones है ना, ये जो ब्रांड है वो जापानीज ब्रांड है और इसकी टेक्नोलॉजी जो है ना काफी हाई क्लास यूज की गई है, क्योंकि इन earphones में आपको साउंड रेजोल्यूशन काफी कमाल का मिल जाता है। तो चाहे बेस हो या फिर ट्रेबल हो, दोनों की जो क्वालिटी आपको काफी क्रिस्टल क्लियर इसमें सुनाई दे जाएगी। मतलब ऑनेस्टली बता रहा हूं भाई, बहुत सारे म्यूजिक जो है मैंने इनमें एंजॉय किया है और भाई बहुत मजा आ जाता है साउंड सुनने में। सिक्स पॉइंट फोर फोर एम एम के इसमें आपको डायनेमिक ड्राइवर्स मिल जाते हैं। तो अगर आप कोई मूवीज वगैरह भी देख रहे हो ना तो उसमें जो भी डायलॉग डिलीवरीज वगैरह हो रही है, वोकल्स वगैरह इसमें आपको काफी क्लियर सुनाई दे जाएंगे। इन earphones की स्पेशलिटी पता है क्या है कि भाई इनके जो ईयरपीस है ना वो बहुत ही ज्यादा छोटे हैं, तो आपके ईयर में ये बहुत ही अंदर तक, आपके ईयर ड्रम तक जो है चले जाते हैं।
जिसके कारण आपको कंफर्ट अच्छा मिल जाता है और sound quality जो है ना काफी अच्छी मिल जाती है। लाइक आपको आसपास का कुछ भी सुनाई नहीं देगा। और वहीं इसमें भी आपको माइक का सपोर्ट मिल जाता है, तो आप कॉलिंग वगैरह के लिए भी इसको यूज कर सकते हो। वहीं अगर मैं बिल्ड quality की बात करूं तो भाई रबर के डिजाइन में जो है ना आपको इसके वायर्स मिल जाते हैं और वायर की quality काफी अच्छी है। सबसे अच्छी चीज लगी कि ऑक्स जो है वो गोल्ड प्लेटेड है और भाई 90 डिग्री टिल्टेड है, तो उसमें जो है ना आपको अच्छा सपोर्ट मिल जाता है। अगर आप रफली भी यूज कर रहे हो ना तो ये इतनी जल्दी खराब नहीं होंगे। तो भाई अगर आपका बजट 1800 रुपीज है और अगर आप बेस और ट्रेबल लवर हो तो भाई इन earphones को आप परचेस कर लो। कंफर्ट के साथ साथ में जो आपको quality मिल जाएगी ना भाई, उसमें आपको मजा आ जाएगा। अब थर्ड नंबर पे सेम ब्रांड के ईयरफोन है Final E3000। अब इसका प्राइस जो है ना तीन हजार रुपए है। प्राइस काफी ज्यादा है, लेकिन जितना भी मैंने E1000 के बारे में आपको बताया ना उसका डबल कर दो। इसमें आपको एक लेदर का पाउच भी मिल जाता है, तो अगर आप ट्रेवल वगैरह कर रहे हो ना तो अपने ईयरफोन को इसमें डाल के रख सकते हो। लेदर की फिनिश बहुत ही कमाल की है। उसी के साथ में इसमें आपको एक्स्ट्रा फ्रिंज भी मिल जाते हैं, तो ईयरफोन लगाते टाइम जो है आपको एक्स्ट्रा फिटिंग भी जो है मिल जाएगी। बट सच बताऊं ना, फाइनल के ये earphones की खासियत ही मुझे यही लगी है कि भाई इसमें आपको कंफर्ट बहुत कमाल का मिल जाता है। ईयर पीसेस के आप साइज देख लो एक बार, दोनों ही ईयर पीसेस के आपने साइज देखे, earphones के काफी छोटे से हैं, आपकी ईयर में बहुत अच्छे से अंदर तक चले जाते हैं आपके ईयरड्रम तक। और उसके बाद आप स्विंग टेक्नोलॉजी भी जो है इसमें यूज की गई है, यानी earphones को आप स्विंग करके जो है अपने हिसाब से कंफर्टेबिलिटी के साथ में जो है पहन के रख सकते हो। इसमें भी आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स मिल जाते हैं। ईयर टिप्स की quality आपको बिल्कुल हाई क्लास मिल जाती है। ऐसे कोई सस्ता सा सिलिकॉन रबर नहीं है गाइस, इसकी quality सच में अच्छी है। तो आप लॉन्ग टर्म के लिए ईयरफोन यूज करना चाहते हो तो आप इनको जो है पहन के जो है यूज कर सकते हो। आपका सर वगैरह नहीं दुखेगा, इचिंग वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी, कंफर्ट इसका सच में इतना कमाल का है। अब ये सारी चीजें तो E1000 में भी है, तो भाई इसमें ऐसा क्या खास है जो इसको तीन हजार रुपए का जो है बना दिया है। इसमें आपको फिल्ट्रेशन ऑप्शन मिल जाता है, ईयर पीसेस में जो है ना फिल्टर्स लगे हुए हैं, जिसके कारण sound लीकेज बिल्कुल जीरो परसेंट है, जिसके कारण sound की quality और भी अच्छी हो जाती है। बेस आपको बिल्कुल बूफर वाले जो है ना वो सुनने को मिल जाएंगे, जिस कारण ट्रेबल वगैरह की quality भी काफी इंप्रूव हो जाती है। तो अगर आप मूवीज देख रहे हो या फिर जस्ट ऐसे आप कोई भी डायलॉग वगैरह सुन रहे हो ना, आपको ऐसा लगेगा कि भाई सामने बंदा खड़ा है और उसकी आवाज आ रही है, इतना क्लियर जो है sound quality मुझे इसकी लगी है। तो अगर आपका बजट थ्री थाउजेंड है और आपको बिल्कुल हाई quality के प्रीमियम वायर्ड ईयरफोन चाहिए ना, तो भाई E3000 को परचेस कर लो, बहुत कमाल का एक्सपीरियंस आपको हो जाएगा। अगले earphones भी हमें KZ brand की तरफ से मिल जाते हैं, ZEX रिसेंटली जो है ये लॉन्च हुए हैं, 1950 जो है इसका प्राइस रेंज है। इन earphones में आपको 10 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स मिल जाएंगे, बट इसकी खासियत ये है कि इसमें आपको दो टाइप के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। एक जो ड्राइवर है वो लो वोल्टेज वाले ड्राइवर्स हैं जो कि हाई फ्रिक्वेंसी और अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी को हैंडल करता है। उसी के साथ में जो दूसरे ड्राइवर्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है मिड फ्रिक्वेंसी और लो फ्रिक्वेंसी को हैंडल करने में। तो सीधी सी बात है, अलग अलग ड्राइवर्स अलग अलग काम कर रहे हैं, तो जिसके कारण आपको जो है ना काफी बैलेंस इसमें sound मिल जाता है। उसी के साथ में जो sound डिस्ट्रीब्यूशन है ना वो ऑन पॉइंट है। तो अगर आप बेस वाला sound सुनना पसंद करते हो या फिर बिल्कुल पॉप सैड टाइप का सॉन्ग सुनना पसंद करते हो, तो दोनों के टाइम पे जो है ना आपको बिल्कुल हाई quality का म्यूजिक इसमें सुनने को मिल जाएगा।
बेस लवर के लिए ये earphones काफी जबरदस्त है। 2000 के बजट में आपको डुअल डायनेमिक ड्राइवर्स मिल रहे हैं, भर भर के बेस मिल जाते हैं, लाउडनेस भी इसमें काफी बढ़िया है और इनकी बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल ही अलग है भाई। ईयर पीसेस देख लो आप, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट क्वालिटी का मिल जाता है। उसी के साथ में वायर जो है इसमें आप अटैच या डिटैच भी कर सकते हो, वायर वगैरह भी चेंज कर पाओगे। ईयर टिप्स की क्वालिटी जो है बहुत ही ज्यादा प्रीमियम इसमें यूज की गई है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और साउंड क्वालिटी के हिसाब से जो है ये earphones काफी जबरदस्त है, काफी क्रिस्टल क्लियर जो है इसमें आपको साउंड सुनने को मिल जाएगा। 2000 के बजट में आप इनको ही परचेस करिए। तो अब बढ़ते हैं नंबर वन ईयरफोन पे और यहाँ पे मैंने रखे हैं साउंड मैजिक की तरफ से आने वाले E11C और इनको मैं पिछले छह महीने से यूज कर रहा हूं। इनका प्राइस जो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज है। सबसे पहले इसमें आपको जो है ना टेन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर्स मिल जाते हैं और भाई इसके जो ड्राइवर्स है ना वो मुझे बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइज लगे हैं। ये एक चीज जो है ना इसकी काफी ज्यादा फेमस है मार्केट में, क्योंकि साउंड मैजिक का जो एक साउंड सिग्नेचर है ना वो बहुत ही अच्छा मिल जाता है आपको। चाहे बेस हो, ट्रेबल हो, लोज हो, मिड्स हो, वोकल्स हो, आपको कहीं पे भी जो है डिसअपॉइंटमेंट फील नहीं होगी। इसका जो ऑप्टिमाइजेशन इतना अच्छा जो है आपको मिलता है। साउंड क्वालिटी के मामले में ट्रस्ट मी बहुत ही हाई क्वालिटी आपको इसमें मिल जाती है। स्पेशली मूवीज वगैरह आप देख रहे हो ना तो भाई जो भी डायलॉग्स वगैरह हैं उनको सुनने में मजा ही सही आ जाता है, क्योंकि एक तो बिल्कुल ओरिजिनल आपको साउंड मिलता है, बेस एकदम से जो है एक्स्ट्रा क्रिएट नहीं होता है, जिस कारण जो है ना ओवरऑल एक्सपीरियंस काफी अच्छा मिल जाता है। सराउंड साउंड भी जो है इसमें आपको सुनने को मिल जाता है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज मुझे मालूम है बहुत सारे लोगों के लिए थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है, लेकिन गाइस सच बता रहा हूं अगर इतना बजट है आपको उस प्राइस रेंज में जो आपको ये बिल्ड क्वालिटी दे रहा है ना वो इंसेन है, क्योंकि इनके जो ईयरबड्स हैं यानी जो ईयर पीसेस हैं वो मेटल डिजाइन में आपको मिल जाते हैं। उसी के साथ में इसमें जो बाकी के मॉड्यूल्स वगैरह है वो भी आपको मेटल डिजाइन में मिल रहा है और ऑक्स है वो भी मेटल डिजाइन में है। वायर की क्वालिटी जो है इसमें आपको एक्स्ट्रा दो लेयर वाली जो है प्रोटेक्शन मिल जाती है, एक वायर अंदर है उसके ऊपर जो है आपको प्लास्टिक वाला जो है ना कवर मिल जाता है। इन earphones में काफी मेटल यूज हुआ है, लेकिन भाई फिर भी जो है ना ज्यादा भारी नहीं है, काफी लाइट वेट से ये earphones हैं। और वहीं यहाँ पे जो मॉड्यूल दिया गया है इसमें आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और मिडिल बटन भी मिल जाता है। उसी के साथ में माइक का भी सपोर्टेड है, तो आप भाई अलग अलग फंक्शनैलिटी भी आप परफॉर्म कर सकते हो। भाई इसको नंबर वन पे रखने का सबसे मेन रीजन यही है कि भाई ये ऑलराउंडर earphones है। साउंड क्वालिटी तो बिल्कुल आपको टॉप नॉच वाली दे रहा है, लेकिन उसके साथ में फंक्शनैलिटी आपको मिल जाती है। आईईएम का आपको इसमें अच्छा खासा टच मिल जाता है, बिल्ड क्वालिटी इसमें आपको अच्छी खासी मिल जाती है। तो भाई ढाई हजार रुपए के बजट में मैं बोलूंगा कि भाई SoundMagic E double C को ही आप परचेस करिए। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो भाई ये जितने भी earphones मैंने आपको बताए हैं हर प्राइस रेंज के हिसाब से जो है मैंने आपको बता दिए। अगर आप आईईएम टाइप के earphones या फिर बिल्कुल हाई क्वालिटी का म्यूजिक सुनना पसंद करते हो ना, तो मैं भाई आपको सजेस्ट करूंगा कि आप रेगुलर ब्रांड को छोड़िए, क्योंकि वो बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा जो है बेस प्रोड्यूस करते हैं, ट्रेबल प्रोड्यूस कर देते हैं, जिस कारण जो म्यूजिक एक्सपीरियंस होता है ना उसमें मजा नहीं आता है। एक बार आप इनको यूज करके देखो, चाहे आप वो एट हंड्रेड रुपीज वाला परचेस कर लो या फिर आपका बजट ज्यादा है तो आप उसके अकॉर्डिंग परचेस कर सकते हो, बट एक बार ट्राई करके देखो इन earphones का। मैं सच बता रहा हूं आप जो है वापस से रेगुलर earphones में नहीं जाओगे, क्योंकि इनकी क्वालिटी आपको जो है उन earphones में नहीं सुनने को मिलेगी। तो गाइस इन सभी की बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप लोग कमेंट सेक्शन में आके बताना कि आपको इस टाइप की वीडियोस और भी फ्यूचर में देखनी है, अगर देखनी है तो वो भी जो है कमेंट में जो है जरूर बता देना। तो इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.